हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोविड की जो वैक्सीन है उसके लिए आप कैसे Registration कर सकते हैं। सबसे पहले आपको आ जाना है इस वेबसाइट पर। वेबसाइट का यूआरएल आपको अच्छे से चेक कर लेना है, cowin dot government dot in. इस वेबसाइट पर आपको आ जाना है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो लिंक दिया हुआ है उस पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। ठीक है, इस वेबसाइट पर आने के बाद में आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर सेल्फ रजिस्टर इधर भी कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर जो ये वाला डैशबोर्ड दिख रहा है यहाँ पर पूरा खेल आपको करना है। ठीक है, सर्च करेंगे हम डिस्ट्रिक्ट से, क्योंकि यही एक अच्छा तरीका है, क्योंकि बाकी मैंने पहले भी रजिस्टर करके दिखा है, स्लॉट बुक नहीं हुआ। तो सर्च बाय डिस्ट्रिक्ट करेंगे और स्लॉट डेफिनेटली बुक हो जाएगा। मैं हूँ फिलहाल राजस्थान से और राजस्थान के जयपुर ज़िले से मुझे करना है रजिस्टर। जयपुर फर्स्ट और सेकंड दो आएंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर अब देखना है एज का। एज आपकी जो भी है, जिस भी कैटेगरी के अंदर आप आते हो तो उस कैटेगरी से आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिलहाल मैं हूँ 18 से 44 का, तो 44 से 18 44 कर देता हूँ, ऑल एज नहीं करता। और एक मोबाइल नंबर से लगभग 4 या 5 स्लॉट आप बुक कर सकते हैं। तो सर्च करते हैं अभी हम, और ये देख सकते हैं सर्च में क्या क्या आया है, बुकड है सारे। और ये अब आपको देखना कब है, तब 9 या 10 बजे, क्या 9 या 10 बजे तक आपको स्लॉट्स देखने हैं। अब ये देख सकते हैं सारे बुक हैं ये। आगे और चल के देखते हैं, तो अभी कोई भी वैक्सीनेशन अवेलेबल नहीं है। तो आपको करना क्या है, आपको करना यह है कि 9 या 10 बजे के लगभग रात को आपको चेक करना है। फिलहाल अभी हम वही पुराने तरीके से वैक्सीनेशन का Registration करेंगे, बट उसके अंदर चांसेस थोड़े से कम है कि आपका यहाँ पर 100% बुक हो जाए। ठीक है, तो अभी हम करते हैं Registration. हालांकि वैक्सीन लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये यहाँ पर आप रजिस्टर कर सकते हैं। इसमें आएगा केवल सेल्फ Registration. ये है सेल्फ Registration. इसमें दो तरीके से कर सकते हैं आप, उमंग से भी कर सकते हैं और आरोग्य सेतु से भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं अपने मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। अपने मोबाइल नंबर मुझे यहाँ पर एंटर कर देने हैं। मोबाइल नंबर डालने के बाद में ओटीपी आएगा और ओटीपी आने के बाद में आप इसमें फिल कर देना ओटीपी। ठीक है, अभी ओटीपी आने वाला है, थोड़ा सा वेट कीजिए, ओटीपी मैं चेक कर लेता हूँ। अभी तक ओटीपी आया नहीं है मेरे फ़ोन में, और ओटीपी आते ही मैं एंटर कर दूंगा। फिलहाल ओटीपी आ चुका है और हमारा ओटीपी एंटर कर देते हैं हम यहाँ पर। ओके, और ओटीपी एंटर कर दिया यहाँ पर 634। ओके राइट, ठीक है, अभी हम इसको वेरीफाई कर चुके हैं।
अब ये देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ऑलरेडी रजिस्टर कर चुका हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पर आपके जो आधार कार्ड नंबर है वो पूछेगा, आपके आधार कार्ड नंबर और आपकी डेट ऑफ बर्थ, तो उस तरह से आप कर सकते हैं। फिलहाल मैं नया मेंबर ऐड करता हूँ यहाँ पर, तो नया मेंबर ऐड करके मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको आईडी प्रूफ पूछेगा। आईडी प्रूफ के अंदर आप Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport या पेंशन पासबुक कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैं आधार कार्ड यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ। तो आपको आधार कार्ड का नंबर देना है, जो भी आपका आधार कार्ड पे नंबर दे रखा है तो वो दे देना आपको, ठीक है। फिलहाल मैं यहाँ पर आधार कार्ड नंबर ऐसे डाल देता हूँ। अब यहाँ पर आधार कार्ड पे नेम आपका जो भी है वो डाल देना है। आप नेम डाल दीजिए, मैं यहाँ पर मेल हूँ। और यहाँ पर दूसरा डाल देना है आपको ईयर ऑफ बर्थ, यानी कि आपकी ईयर ऑफ बर्थ डाल देनी है, ठीक है। तो ईयर ऑफ बर्थ डाल के यहाँ पर ऐड पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अभी मेरा जो आधार कार्ड नंबर है ये ओरिजिनल नहीं है, वैसे भी मेरा डाला है मैंने, क्योंकि बिल्कुल ऑलरेडी मैंने रजिस्टर कर रखा है, ठीक है। तो ये था Registration का कुछ प्रोसेस। इसके बाद में जैसे ही आप ऐड पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज आ जाएगा, ठीक है। तो एक मोबाइल नंबर से आप चार या पाँच जनों का स्लॉट बुक कर सकते हो। तो ये थी पूरी प्रोसेस जिसके अंदर मैंने आपको डिटेल के अंदर बता दिया है कि कैसे आप स्लॉट बुक कर सकते हो। बट आपको मैं बता दूं कि आपका जो स्लॉट है वो एग्जैक्टली मैं आपको बता रहा हूँ तुरंत की तुरंत बुक नहीं होगा। अगर आपको तुरंत की तुरंत बुक करना है, मतलब फटाफट बुक करना है, तो आपको कितने बजे, नौ या दस बजे के लगभग रात को स्लॉट्स खाली रहते हैं, नौ या दस बजे के लगभग। तो नौ दस बजे के लगभग आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ठीक है।